नमस्कार, आज हम कक्षा नौ की संस्कृत के अंतर्गत इसके पहले पाठ के अभ्यास को हल करेंगे। अभ्यास के पहले प्रश्न में अधोलिखिता नाम प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत, यानी नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर संस्कृत भाषा में लिखिए। इनमें पहला प्रश्न है, कवि वीणापाणिम किम कथयति? कवि कवि महोदय यहाँ वीणा पाणि को यानी वाणी की देवी माँ सरस्वती को क्या कहते हैं? इसका उत्तर है, कवि वीणा पाणिम कथयति। कवि महोदय वाणी की देवी माँ सरस्वती को कहते हैं, आइए वाणी, हे वाणी की देवी, हे माँ सरस्वती, नवीन वीणाम निनादय, नई वीणा को बजाइए, ललित नीति नाम मृदुम गीतिम च गाय, और सुंदर नीतियों वाले मधुर गीत को गाइए। इसी के दूसरे प्रश्न में वसंते किम भवति, यानी वसंत के समय पर क्या होता है? इसका उत्तर लिखेंगे, वसंते मधुर मंजरी पिंजरी भूत मालाः सरसाः रसालाः ललित कोकिल काकली नाम कलापाः च लसंति। इसका अर्थ है कि वसंत के समय पर, वसंत ऋतु में मीठे आमों की जो पंक्तियां हैं उन पर पीले फूल सुशोभित हो रहे हैं और ललित कोकिल काकली नाम कलापः च लसंति, और मधुर वाणी में कूकने वाली कोयलों के समूह भी सुशोभित हो रहे हैं। इसी का तीसरा प्रश्न, सरस्वत्याः वीणाम श्रुत्वा, माँ सरस्वती की वीणा को सुनकर किम परिवर्तनम भवतु, कौन से परिवर्तन हो जाएं इति कवेः इच्छाम लिखत, ऐसा कवि की इच्छा में लिखिए। इसके लिए हम लिख सकते हैं, सरस्वत्याः वीणाम श्रुत्वा, माँ सरस्वती की वीणा को सुनकर लता नाम नितांतम शांतिशीलम सुमम चलेत, यानी लताओं पर सोए हुए सुप्त अवस्था में जो फूल हैं वो जाग जाएं, वो हिल उठें, और नदी नाम कांत सलीलम सलीलम उच्छलेत, और नदी का जो शांत जल है वो क्रीड़ा करते हुए उछल पड़े, कलकल की ध्वनि से नाद कर उठे। इति कवे इच्छा अस्ति, ऐसी कवि की इच्छा है। इसी भाग का चौथा प्रश्न, कवि भगवतीम भारतीम, कवि महोदय भगवती भारती को, माता सरस्वती को, कस्याः नद्याः तटे, किस नदी के तट पर, या हम कहें कुत्र यानी कहाँ पर, मधुमाधवी नाम नताम पंक्तिम अवलोक्य वीणाम वादयितुम कथयति। अर्थात कवि महोदय माता सरस्वती को किस नदी के तट पर मधुर मालती की झुकी हुई लताओं की पंक्तियों को देखकर अपनी वीणा बजाने की बात कहते हैं।
यहाँ कस्याः नद्याः तटे या कुत्र के स्थान पर प्रश्न पूछा गया है। इसके स्थान पर हम उत्तर वाला शब्द लिखेंगे और बाकी वाक्य वही रहेगा। जैसे कवि भगवतीं भारतीं यमुनायाः नद्याः तटे मधुमाधवी नाम नतां पंक्तिम अवलोक्य वीणां वादयितुं कथयति। इसका अर्थ हुआ कि कवि महोदय माता सरस्वती को यमुना नदी के तट पर मधुर मालती की झुकी हुई लताओं की पंक्तियों को देखकर वीणा बजाने के लिए कहते हैं। इसके बाद अभ्यास के दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क स्तंभे पदानि, यानी क भाग में जो पद, जो शब्द दिए गए हैं। ख स्तंभे तेषाम पर्याय पदानि दत्तानि, दूसरे स्तंभ में ख में उसके पर्याय पद, पर्यायवाची शब्द दिए गए हैं। तानि चित्वा, उनको चुनकर पदानाम समक्ष लिखत, इन शब्दों के सामने लिखिए। क स्तंभ में पहला शब्द है सरस्वती। सरस्वती का पर्यायवाची शब्द होता है वाणी, तो इसके सामने हम लिखेंगे वाणी। दूसरा शब्द आम्रम दिया गया है, यानी आम का फल। आम्रम को यहाँ रसालह इसका पर्यायवाची शब्द दिया गया है। तीसरा शब्द है पवनः। पवनः का पर्यायवाची शब्द है समीरः, तो इसके सामने हम लिखेंगे समीरः। अगला शब्द तटे दिया गया है, यानी किनारे पर। इसका पर्यायवाची शब्द है तीरे, तो इसके सामने तीरे लिखा जाएगा। अंतिम शब्द यहाँ दिया गया है भ्रमराणाम, यानी भौरों का। इसके लिए अली नाम शब्द का प्रयोग किया जाएगा, जो कि इसका पर्यायवाची शब्द है। इसके बाद है अभ्यास का तीसरा प्रश्न। अधोलिखितानि पदानि प्रयुज्य, नीचे लिखे हुए पदों का प्रयोग करके संस्कृत भाषाया वाक्य रचनाम कुरुत, संस्कृत भाषा में वाक्यों की रचना कीजिए। पहला शब्द दिया गया है निनादय, जिसका अर्थ है बजाइए। इसके लिए वाक्य लिख सकते हैं, हे वीणावादिनी नवीन वीणाम निनादय, यानी हे वाणी की देवी माँ सरस्वती, अपनी नई वीणा को बजाइए। दूसरा शब्द दिया गया है मंद मंदम, जिसका अर्थ है धीरे धीरे। इसके लिए वाक्य लिख सकते हैं, प्रातः वायुः मंद मंदम वहति, यानी सुबह के समय प्रातःकाल में वायु धीरे धीरे बहती है। अगला शब्द मारुतः दिया गया है। मारुतः का अर्थ है वायु। इसके लिए हम वाक्य लिख सकते हैं, मलय मारुतः सुगंधितम भवति, यानी मलय की ओर से आने वाली वायु सुगंधित होती है।
अगला शब्द सलिलम दिया गया है, जिसका अर्थ है जल। इसके लिए हम वाक्य लिखेंगे, नद्याः सलिलम शीतलम अस्ति, कि नदी का जल शीतल है, ठंडा है। अंतिम शब्द सुमनः दिया गया है, जिसका अर्थ है फूल या पुष्प। इसके लिए वाक्य लिखा जा सकता है, उद्याने सुमनः शोभते, उद्यान में, बगीचे में फूल सुशोभित होते हैं। इसके बाद अभ्यास के चौथे प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। प्रथम श्लोकस्य आशयम हिंदी भाषया आंग्ल भाषया वा लिखत, यानी पाठ में जो प्रथम श्लोक दिया गया है, ये वाला श्लोक, इसका आशय, इसका भावार्थ हिंदी भाषा में या फिर अंग्रेजी भाषा में लिखिए। यहाँ हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में इस श्लोक का भावार्थ प्रस्तुत किया गया है। कवि ने माता सरस्वती को संबोधित करते हुए ये निवेदन किया है कि हे वाणी की देवी माता सरस्वती, आप नए नए भावों से परिपूर्ण अपनी वीणा का वादन करो, जिस वीणा वादन में सुंदर नीतिपूर्ण प्रेरक संदेशों का स्वर गूंज रहा हो, जिस स्वर को सुनकर माँ भारती के पुत्र प्राकृतिक सौंदर्य के प्रति आकृष्ट हों, उनमें नैतिकता और स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए उद्दीप्त भावों का संचार हो। वसंत की ऋतु आ गई है। आम के पेड़ भी पीले फूलों से सुशोभित हो रहे हैं और कोयलों के समूह भी अपनी मधुर वाणियों से सबका मन मोह रहे हैं। ऐसे आनंददायक वातावरण में हे वाणी की देवी माँ सरस्वती, आप अपनी नई वीणा का वादन करें। इसके बाद अभ्यास का पांचवा प्रश्न, अधोलिखित पदानाम विलोम पदानि लिखत। नीचे जो शब्द लिखे हुए हैं उनके लिए विलोम पद लिखिए, यानी इनके विपरीत अर्थ वाले शब्द लिखिए। पहला शब्द दिया गया है कठोरम। कठोरम का विलोम शब्द होगा कोमलम। अगला शब्द कटु। कटु यानी कड़वा। इसका विलोम शब्द होगा मधुरम यानी मीठा। तीसरा शब्द शीघ्रम दिया गया है, जिसका अर्थ होता है जल्दी। इसका विलोम शब्द हम लिखेंगे मंदम यानी धीरे। इसके बाद चौथा शब्द प्राचीनम, इसका अर्थ है पुराना। इसका विपरीत अर्थ वाला शब्द होगा नवीनम यानी कि नया। अंतिम शब्द नीरसः दिया गया है। नीरस यानी रसहीन, और इसका विपरीत शब्द होगा सरसः यानी रसदार। तो ये था कक्षा नौ की संस्कृत के पहले पाठ का अभ्यास। आशा है आपको यह अभ्यास अच्छे से समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।